Hi frinds, आज हम एक और न्यू रेसिपी लाए हैं। इसका नाम है baingan ka bharta. ये बहुत ही Tasty डिश है और खाने में भी मज़ा आ जाता है। तो आइए हम इसे बनाते हैं। तो यहाँ मैंने पहले लिया है बैंगन और बैंगन को मैं बीच में से कट करूँगी। कट हम इसलिए कर कर रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी चीज़ें डलेगी जिससे टेस्ट इसका बढ़ जाएगा। तो यहाँ हम पहले डालेंगे हरी मिर्ची। इसका मैंने ऊपर का जो डंठल है उसे हटा दिया है। इस टाइप से हम इसे बीच में फंसा देंगे और साथ ही डालेंगे लहसुन। यहाँ मैंने छिला हुआ लहसुन लिया है तीन से चार और उसे मैं इसमें फिल कर दूँगी। अब हम इसे कढ़ाई में रखेंगे पकने के लिए। कुछ टाइम बाद इसे हम ढककर पकाएंगे तो इसका छिलका है वो अंदर जो गूदा है उससे अलग होने लगेगा। इसे हम करीब 10 से 20 मिनट पकाने के बाद ये छिलका इजीली रिमूव होने लगेगा, इजीली निकलने लगेगा। तो हम इसे निकाल लेंगे और इसका जो लास्ट में जो डंठल है उसे हम अलग कर लेंगे ताकि जो हमारे छिलके हैं आसानी से अलग हो जाएंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से हम सभी छिलकों को निकाल लेंगे। हमने छिलका निकाल लिया है और इसे हम स्लेप स्लोप टाइप थाली में रख देंगे जिससे इसका जो पानी है एक्स्ट्रा वो हट जाएगा। इस टाइप से हम इसे चम्मच से मस लेंगे। आप चाहे तो चक्कू से बारीक बारीक कट भी कर सकते हैं। तो इस टाइप से हमारा ये जो गूदा है हमने उसे क्रश कर लिया है, बारीक पीस लिया है। अब हम इसका मसाला रेडी करेंगे। तो यहाँ मैंने उसी कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। तेल में अब मैं डालूंगी राई। यहाँ मैंने हाफ टेबल स्पून राई ली है। साथ ही मैंने लिया है जीरा। जीरे के बाद इसमें हम थोड़ी सी sof डालेंगे और डालेंगे प्याज। अब हम इस प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली जो न्यू वीडियो है आप इजीली देख पाओगे। इस टाइप से हम प्याज को गोल्डन ब्राउन होने देंगे। जैसे ही हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने फर्स्टली अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। यहाँ मैंने एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है।
अब हम इसे अच्छे से पकाएँगे। यहाँ मैं लोहे की कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ ताकि जो लोहे की कढ़ाई में टेस्ट है वो अच्छा आता है। अब मैंने यहाँ स्वाद के अनुसार मिर्ची डाल ली है और मिर्ची को एक मिनट पकाने के बाद इसमें पानी डाल दिया है। अब हम इसे तेल ऊपर आने तक अच्छे से पकाएँगे। मेरा तेल ऊपर आ चुका है तो इसमें हम हल्दी और नमक ऐड करेंगे। साथ ही मैंने इसमें मटर के दाने भी ऐड किए हैं, आप इसे स्किप भी कर सकते हो। हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा मसाला रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और पानी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे बैंगन। इस टाइप से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले और जो हमारा बैंगन का गूदा है उसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इसमें प्याज की पत्तियाँ भी डाल सकते हो, इससे भी इसका टेस्ट बढ़ जाता है। इस टाइप से अब हम लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा garm masala. Garm masala डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम पाँच मिनट पकाने के बाद हमारा baingan ka bharta रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितना दिखने में अच्छा लग रहा है। इस टाइप से हमारा baingan ka bharta रेडी हो चुका है। इस पर हरी धनिया पत्ती डालकर सर्व करें। Thank you.